नमस्कार विंद्या टाइम्स में आपका स्वागत है प्रदेश में आज क्या कुछ खास रहा क्या कुछ बड़ा हुआ चार बड़ी खबरों के साथ हाजर हुए हैं और हमारी पहली खबर पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ से जुड़ी हुई अचानक पूर्व मुख्यमंत् अस्पताल में भरती किया गया है उनके अस्वस्त होने के बाद उनके बेटे नकुलनाथ भी अस्पताल के लिए रवाना हो गये हैं और उनके स्वास्त की जानकारी लेने के लिए वो तुरंत ही अस्पताल के लिए निकल गया है बताया जा रहा है कि कमलनाथ को सीने में दर का इंफेक्शन पाया गया है जिसके कारण आर्टी पीसी आर्ट जाच भी कराने की बात कही जा रही है अचानक से तबियत खराब हुई पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ की जिसके बाद मेधानता अस्पताल में उन्हें भरती किया गया है इसकी सूचना जैसे ही प्रदेश क मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान को लगती है उन्होंने तुरन थी ट्वीट कर उनके जल्दी स्वस्त होने की कामना की है ट्वीट कर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने लिखा है कि पूर्व मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ जी के अस्वस्त होने की सूच प्रोब्लम आगे ना हो इसके कारण उन्हें तुरंत ही अस्पताल में भरती किया गया है। आदेश भी जारी कर दिया है इसके अनुसार टेक्निकल और मैनेजेरियल कैडर को विशेश प्रोथसाहन भता दिया जाएगा आपको बता दे कि काफी लंबे समय से सम्विदा करमचारियों की यह मांग थी। पूरी करने का भी आश्वासन दिया था जुसके बाद अब प्रोथसाहन भता देने की बात पर फैसला लिया गया है और दो से तीन हजार की बढ़ोतरी करमचारियों के वेतन में करने का निर्ने लिया गया है। पूरी तीसरी खबार की बात करते हैं जो कि मौसम से जुड़ी हुई है मधिप्रदेश में पिछले दस दिनों से मौसम में परिवर्तन देखा जा रहा है। बारिश लगातार हो रही है और मौसम विभाग ने आज ही दोपहर में यह पुष्टी कर दी है यह घोशना कर दी है कि मधिप्रदेश में मांसून साथ दिन पहले ही दस तक दे चुका है। अगले 24 घंटे में क्या कुछ होगा इसकी भी बात मौसम विभाग ने कही है। संभागों के लिए और खरगौन, बढ़वानी, अलिराज, जारपुर, जाबुआ, धार, इंदोर, होशंगाबाद, सीधी और सिंग्रॉली जुलों में कहीं कहीं गरत चमक के साथ तेज हवाएं चलने की मौसम विभाग ने संभावना जताई है। मतलब एक हपते पहले ही मध्यप्रदेश में मांसून दस्तक दे रहा है और 20 जून तक पूरी तरीके से मांसून मध्यप्रदेश में शुरू हो जाएगा। हमारी आखरी ख़बर की बात करते हैं सतना रेलवे पुलिस फोर्स आरपीएफ के लॉक अप में एक यूवक के फांसी लगाने की ख़बर सामने आई और इस ख़बर के बाद परिजनों में काफी आक्रोश देखा गया इसका असर रीवा में देखा गया रीवा जैस्तंब म चका जाम परिजनों ने शव को बीच में रख कर किया काफी भीड हुई ट्राफिक काफी जादा हुआ आवागमन बाधित हुआ भारी पुलिस बल तैनात हुआ मौके पर काफी समझाईश के बाद परिजनों को शान्त करवाया गया मुआवजा की बात कही गई और अधिका जब उसकी बॉडी लेकर रीवा पहुँचे तब उनमें आक्रोश काफी जादा था जैस्तम में उन्होंने शब को रखा और चका जाम किया काफी भीड एकत्रित हुई आवागमन बाधित हुआ पुलिस दे जैसे तैसे समझाईश देकार मुआवजे की भी बात कही गई औ और उसके बाद ट्राफिक को वहाँ पर कंट्रोल किया गया जो जानकारी मिल रही है उसके अनुसार परिजनों ने जो बताया है तो युवक अपने निजी काम से सतना गया हुआ था आरपीएफ जवानों और जो बाकी जानकारी मिल रही है उसके अनुसार चोरी के संदे मे आरोपी को आरपीएफ जवानों ने लॉक अप में रखा लिखा पड़ी चल रही थी कारवाही की जा रही थी और आरपीएफ जवानों को यह भी कहना था कि कुछ समय बाद आरोपी को छोड़ दिया जाएगा चोरी के संदे में उसे लोक अप में रखा गया था लेकिन उसी दोरान युवक ने कंबल को फांसी का फंदा बनाया और अपनी जान ले ली आत्महत्या कर ली तुरंथ ही आरपीएफ के जवानों ने उसे अस्पताल पहुचाया जहां पर उसे मृत गोशित कर दिया गा कुछ देर तक तो मामले को आरपीएफ के जवानों ने छुपा कर भी रखा किसी को जानकारी नहीं दी गई परिजनों से भी कुछ और ही बताया गया था फिर जब बाद मौत की पुश्टी हो गई और कुछ समय बाद आरपीएफ के जवानों ने उनके परिजनों को या कि उसकी मृत्य हो गई है इसके बाद परिजन सतना पहुंचे वहाँ पर भी खूब हंगामा हुआ ये भी जानकारी मिली कि आरपीएफ के जवानों और परिजनों के भी जूमा जटकी भी हुई ये तमाम चीजें हुई और उसके बाद इसका असर रीवा में भी देखने को मिला चक्का जाम किया गया और उसके बाद काफी समझाइश के बाद चक्का जाम रीवा जैस्तम से भी खुलवाया गया तो सतना में युवक की मौत हुई और रीवा में परिजनों ने परिजनों का आक्रोश इस तरह फूटा की रीवा जैस्तम चराहे में शव को रखकर च परिजनों ने किया था तो हमारी आज की चार बड़ी खबरे तमाम खबरे लेकर कल फिर हासर होंगे देखते रहें विंद्या टाइम्स बहुत बहुत धन्यवाद